प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर अपमानजनक बयान को लेकर जारी विवाद के बीच भारत ने सोमवार को मालदीव के उच्चायुक्त इब्राहिम साहिब को तलब किया। इसके बाद इब्राहिम साहिब दिल्ली में विदेश मंत्रालय के दक्षिण ब्लॉक में पहुंचे। इस दौरान दोनों देशों के बीच चल रहे विवाद को लेकर चर्चा हुई। इससे पहले मालदीव की सरकार ने रविवार को तीन मंत्रियों को निलंबित कर दिया था। इन मंत्रियों ने लक्षद्वीप यात्रा को लेकर पीएम मोदी पर अपमानजनक टिप्पणी की थी। भारतीय उच्चायोग ने इन टिप्पणियों को लेकर मालदीव सरकार के सामने आपत्ति दर्ज कराई थी। दरअसल पीएम मोदी ने पिछले दिनों लक्षद्वीप की यात्रा की थी। इस दौरान पीएम मोदी ने लक्षद्वीप की खूबसूरत तस्वीरें भी शेयर करी और भारतीयों से अपील की कि इन इन्हें एक टूरिस्ट प्लेस बना लिया जाए और अपने लिस्ट में शामिल कर लिया जाए। इसके बाद सोशल मीडिया पर कई लोगों ने दावा किया कि यह मालदीव के लिए झटका होगा। सोशल मीडिया पर भारतीय द्वारा इन दावे के भड़के मालदीव ने कई नेताओं ने सोशल मीडिया पर पीएम मोदी की यात्रा का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया और उनके खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी की थी। इसके बाद सोशल मीडिया पर बॉयकॉट मालदीव ट्रेंड करने लगा और कई बड़ी हस्तियां और यूजर्स ने दावा किया कि उन्होंने अपनी मालदीव्स यात्रा रद्द कर दी।